Hello student, welcome all of you. I am Shravan kumar namdeo and today we are going to start basic electrical electronics engineering online lecture series. और आज हम जो टॉपिक देखने वाले हैं वो है सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन। और सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन जो है हम इसलिए यूज करते हैं कि आ, हमारा जो सर्किट है उसको हम रिड्यूस कैसे करें, नंबर ऑफ एलिमेंट रिड्यूस कैसे करें। तो सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन बेसिकली दो टाइप से होता है, वोल्टेज टू करंट और करंट टू वोल्टेज। और आपको यहाँ पे एक पॉइंट बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, ऑलवेज प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स को कन्वर्ट कर सकते हैं प्रैक्टिकल करंट सोर्स में। सिमिलर यहाँ पर करंट टू वोल्टेज सोर्स, तो प्रैक्टिकल करंट सोर्स को प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स में हम कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने आप लोग से practical voltage practical current source इसलिए बोला है क्योंकि यहाँ पर वोल्टेज सोर्स और करंट सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस होता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं पहला वोल्ट सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन जो है वोल्टेज टू करंट। तो यहाँ पर हमें voltage to current source transformation देखना है। तो इसमें यहाँ पर सपोज that ये आपका एक वोल्टेज सोर्स है और यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है। तो इस टॉपिक को, तो इसमें ये आपका वोल्टेज सोर्स है और ये रेजिस्टेंस है, और हमेशा वोल्टेज सोर्स से सीरीज में कनेक्टेड होता है आपका रेजिस्टेंस। तो यहाँ पर इस सोर्स को हमें कन्वर्ट करना है, इस वोल्टेज सोर्स को जो यहाँ पर वोल्टेज सोर्स है इसको हमें कन्वर्ट करना है करंट सोर्स में। तो हमने करंट सोर्स डिजाइन करा है और करंट सोर्स से हमेशा रेजिस्टेंस जो है वो इस टाइप से पैरेलल कनेक्टेड होगा, रेजिस्टेंस की वैल्यू में कोई भी चेंजेस नहीं होगा। According to Ohm's law V equal to I R and I is equal to V upon R. तो यहाँ पर जो वोल्टेज सोर्स है वो 5 वोल्ट है, तो 5 और रेजिस्टेंस है 2, तो आपका जो करंट सोर्स है वो फाइव बाई टू एम्पियर। तो आपने देखा है कि यहाँ पर हमने इस वोल्टेज सोर्स को करंट सोर्स में कन्वर्ट किया है। सिमिलर अगर हम देखते हैं कि करंट सोर्स को वोल्टेज सोर्स में कन्वर्ट करना है, फॉर एग्जांपल सपोज that यहाँ पर आपका जो करंट सोर्स है वो 10 है और यहाँ पर एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है वो 2 ओम रेजिस्टेंस है। तो जब हम इस करंट सोर्स को वोल्टेज में कन्वर्ट करेंगे तो according to Ohm's law V equal to I R, I equal to है 10 एंड रेजिस्टेंस की वैल्यू है 2, तो आपका यहाँ पे जो टोटल वोल्टेज है वो 20 वोल्ट है। तो इस वोल्टेज सोर्स को हमने लिखा है 20 वोल्ट और इस वोल्टेज सोर्स में सीरीज में रेजिस्टेंस कनेक्टेड होगा और तो हमने यहाँ पर रेजिस्टेंस कनेक्टेड करा है और इस रेजिस्टेंस की वैल्यू 2 है जो सेम रहेगी, रेजिस्टेंस में कोई भी चेंजेस नहीं है। तो यहाँ पर मैंने आप लोग को बताया है सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन, और बेसिकली सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन दो टाइप से होते हैं, वोल्टेज टू करंट और करंट टू वोल्टेज। अब हम देखने वाले हैं कि किरचॉफ्स लॉ। तो बेसिकली यहाँ पर किरचॉफ्स लॉ है, सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन है, नेटवर्क थ्योरम है या रेजिस्टेंस कॉम्बिनेशन है। तो ये सब मेथड बेसिकली हम देखते हैं किसी भी सर्किट को रिड्यूस करने या सिंप्लीफाई करने के लिए। तो यहाँ पर हमारा जो टॉपिक है अभी है किरचॉफ्स लॉ। तो बेसिकली किरचॉफ्स लॉ दो टाइप से होते हैं, एक होता है वोल्टेज और दूसरा होता है करंट। तो यहाँ पर सबसे पहला जो किरचॉफ्स लॉ है वो है किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ KVL। तो Kirchhoff's voltage law, algebraic sum of voltage is equal to zero. Always किसी भी लूप में जो वोल्टेज है वो जीरो होना चाहिए। यहाँ पर कुछ रूल्स हैं जो KVL में अप्लाई कर सकते हैं हम लोग। और यहाँ पर जैसे फर्स्ट जो रूल है, loop always run clockwise direction. Clockwise direction आपको लूप को हमेशा रन करना है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। आप एंटी क्लॉक में भी सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा, पर हमें इस स्टेटमेंट को फॉलो करना है और हमें आंसर भी मैच कर सकते हैं एंटी क्लॉक और क्लॉक में, दोनों में आंसर सेम आएगा। तो यहाँ पर मैं जितने भी न्यूमेरिकल बेसिक इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स में आपको बताने वाला हूँ, तो उसमें मैं रूल फॉलो करने वाला हूँ कि loop always run in clockwise direction. और इसके बाद जितने भी सिंबल हैं वो प्लस टू माइनस होंगे, क्योंकि आपको पता है कोई भी जो सर्किट है उसमें दो टाइप से एलिमेंट होते हैं, एक होता है रेजिस्टेंस और एक होता है वोल्टेज या फिर करंट। तो उसमें जितने भी रेजिस्टेंस हैं उन पर साइन होगा प्लस से माइनस। तो ये मैं आपको अभी बताने वाला हूँ।
और यहाँ पर एक एग्जाम्पल से मैं आपको बता रहा हूँ कि जैसे मान लीजिए यहाँ पर 50 है और इस 50 से हम 100 पे पहुँच रहे हैं, मतलब पहले 50 कम था, अब 100 पे पहुँचना मतलब ज़्यादा है, 100 मतलब प्लस है। तो आपका जब भी माइनस से प्लस जा रहे हैं तो इंक्रीमेंट हो रहा है, इसलिए ऑलवेज प्लस साइन रहेगा, ये आपको याद रहना है। इसके बाद यहाँ पर 100 है मतलब प्लस है, 50 मतलब माइनस है, और इस प्लस से जब हम माइनस पे जा रहे हैं तो डिक्रीमेंट हो रहा है, इसलिए यहाँ पर नेगेटिव साइन है। तो आपको ये याद रह, रखना है, माइनस से प्लस जाने पर पॉजिटिव साइन है और प्लस से माइनस जाने पर माइनस साइन है। और लास्ट पॉइंट फोर्थ, आपको Ohm's law V equal to I R B याद रखना है। तो ये जो है कुछ रूल्स मैंने आप लोग को बताए हैं कि किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ में हम कौन-कौन से रूल फॉलो करने वाले हैं। बहुत ही सिंपल रूल्स हैं। लूप को आपको रन करना है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, सिंबल असाइन करना है और फिर आपको ये याद रखना है माइनस से प्लस पर पॉजिटिव साइन है और प्लस से माइनस पर नेगेटिव साइन है। तो आइए हम चलते हैं आगे और अब हम देखते हैं इस पे कुछ न्यूमेरिकल जिससे आपको सारे कंसेप्ट क्लियर होंगे। देखिए ये कोई रेजिस्टेंस है, मान लीजिए यहाँ पर इस रेजिस्टेंस की वैल्यू है फोर, यहाँ पर एक और रेजिस्टेंस है वो टू है, यहाँ पर एक और रेजिस्टेंस है वो नाइन है, यहाँ पर वोल्टेज सोर्स है और उसकी वैल्यू है फाइव, यहाँ पर एक दूसरा वोल्टेज सोर्स है और इस वोल्टेज सोर्स पे जो वैल्यू है वो टेन वोल्ट है। तो जैसा मैंने आपको रूल बताया है, आपको सबसे पहले लूप को रन करना है क्लॉक के डायरेक्शन में। तो हमने यहाँ पर लूप जो है वो रन करा है क्लॉक डायरेक्शन में। सेकंड लूप हम यहाँ पर भी क्लॉक के डायरेक्शन में रन कर रहे हैं। अब यहाँ पर जो करंट है उसको हमने एज्यूम करा है I one और ये जो करंट है इसको हमने एज्यूम करा है आई टू। अब इसके बाद मैंने आपको बोला है, बोला था कि जितने भी रेजिस्टेंस है उस पर आपको साइन जो है वो प्लस से माइनस, यहाँ पर भी प्लस से माइनस है और इस पर भी प्लस टू माइनस और ये है प्लस से माइनस। तो देखिए यहाँ पर ये जो लूप है वो प्लस से माइनस रन होगा, फिर यहाँ पर भी प्लस से माइनस रन होगा। इस वोल्टेज सोर्स पे ऑलरेडी सिंबल है, ये प्लस को रिप्रेजेंट करेगा और ये माइनस को। सिमिलर यहाँ पर ये जो साइन है वो माइनस रिप्रेजेंट कर रहा है और ये वाला साइन प्लस रिप्रेजेंट कर रहा है। तो उम्मीद है इतना आपको समझ में आया है। तो अब हम इसमें कंटिन्यू इक्वेशन लिखते हैं और इक्वेशन में सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इस लूप को। तो ये लूप जो रन हो रहा है वो सबसे पहले इस एलिमेंट पर पहुंचेगा। तो यहाँ पर माइनस से प्लस साइन है, तो माइनस से प्लस साइन पर मैंने आपको बताया है कि पॉजिटिव लेना है, तो पॉजिटिव फाइव। फिर ये लूप यहाँ पर है तो ये प्लस से माइनस साइन है, तो प्लस से माइनस साइन पे माइनस आएगा और वोल्टेज है फोर, करंट I one. फिर यहाँ पर लूप यहाँ से रन होकर जब यहाँ पर आ रहा है तो यहाँ पर साइन है प्लस से माइनस, तो प्लस से माइनस पे यहाँ पर माइनस टू आएगा। अब आप देखिए ये लूप जब इधर से रन हो रहा है तो इस डायरेक्शन से आ रहा है और सेकंड लूप जो है वो आपका इस डायरेक्शन से है, तो दोनों के डायरेक्शन है अपोजिट, इसलिए यहाँ पर आएगा I one minus I two equal zero. अब हम देखते हैं इसको सॉल्व करना है, five minus four I one minus two से into two I one plus two I two is equal to zero. Four और टू को हमने ऐड करा है, six I one plus two I two equal में माइनस में फाइव। तो यहाँ पर इसको हमें कंसीडर करना है इक्वेशन फर्स्ट। हमने ये जो इक्वेशन फर्स्ट जो है ड्राइव करी है वो लूप फर्स्ट से। अब हम देख रहे हैं लूप नंबर टू। तो लूप नंबर टू में सबसे पहले ये जो लूप है आपको यहाँ पर जो एरो दिख रहा है वो सबसे पहले इस सोर्स पे आप देखेंगे रेजिस्टेंस पर, तो यहाँ प्लस है और यहाँ माइनस है, मतलब आपको माइनस में लिखना है और रेजिस्टेंस है टू। अब आप देखिए यहाँ पर एक डायरेक्शन है, ये वाला डायरेक्शन है और दूसरा करंट सोर्स ये डायरेक्शन है, दोनों अपोजिट हैं, इसीलिए I two minus I one minus ये करंट लूप यहाँ पर पहुँच रहा है तो ये प्लस से माइनस है, तो ये माइनस नाइन आई टू। अब आप यहाँ देखिए लूप यहाँ से यहाँ पहुँचेगा तो ये साइन आपका प्लस है और ये माइनस है, तो जब प्लस से माइनस पे मूवमेंट है तो वो माइनस हो जाएगा और यहाँ पर है टेन is equal में जीरो। अब हम इसको सॉल्व करते हैं two I two plus two I one minus nine I two minus ten equal में जीरो, तो यहाँ से two I one minus eleven I two is equal to ten, equation number two.
आ, तो यहाँ पर आपने देखा है इक्वेशन नंबर वन हमने फाइंड आउट कर ली है और इक्वेशन नंबर टू भी हमने फाइंड आउट कर ली है। अब हमें इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना है। तो नेक्स्ट जो लेक्चर रहेगा उसमें मैं आप लोग को बताऊंगा कि इक्वेशन वन और टू को कैलकुलेटर में कैसे सॉल्व करना है। अभी मैंने यहाँ पर डायरेक्ट सॉल्व करा है I one और आई टू। तो आपका जो I one की वैल्यू है वो one zero five, one eight six and I two की वैल्यू है minus twenty five upon thirty one. तो आप लोग को अच्छे से समझ में आया होगा आज का कंसेप्ट सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन और किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ। हम अभी डिफरेंट डिफरेंट न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करेंगे किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ पे। Thank you.